सिद्धार्थ की death की खबर सुनकर एक शख्स की हालत बिगड़ी और बेहोशी की हालत में हॉस्पिटल एडमिट करवाना पड़ा। हम सब जानते हैं कि सिद्धार्थ एक बहुत बड़े सितारे थे और उनकी फ़ैन फॉलोइंग ज़बरदस्त थी। सोशल मीडिया पर अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर उनके कितने ही फ़ैन ग्रुप्स और फ़ैन क्लब्स बने हुए थे। सिडनाज एक अलग फ़ैन क्लब चलता था, सिद्धार्थ का अपना अलग फ़ैन क्लब था। इस तरीके से काफ़ी लोग थे जो सिद्धार्थ से जुड़े हुए थे। सिद्धार्थ की जब इस तरह की अचानक से death की खबर आई तो एकाएक किसी को भी विश्वास नहीं हुआ और इस खबर पर बिलीव करना बहुत मुश्किल हो गया। वहीं कई लोगों को सदमा भी लगा और ऐसा ही सदमा सिद्धार्थ की एक फ़ैन को लगा जो वॉशरूम में बेहोश हो गई और बेहोशी की हालत में परिवार वालों ने उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया है। सोशल मीडिया पर अब सिद्धार्थ शुक्ला की इस फ़ैन की फ़ोटो वायरल हो रही है। ये अभी भी बेहोशी की हालत में है, इसकी बॉडी रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है, ये अभी तक होश में नहीं आई है। डॉक्टर जयेश करके एक सोशल मीडिया पर हैंडल है, उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके बताया कि गाइस बात करो, घुलो मिलो, अपने अंदर कुछ भी मत रखो। कल सिडनाज की एक फ़ैन को हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया, बेहोशी की हालत में वो वॉशरूम में मिली थी। अपना ध्यान रखें और इसके लिए भी प्रार्थना करें। फ़ैन की हालत के बारे में डॉक्टर्स ने बहुत ही गंभीर जानकारी दी है। डॉक्टर्स ने कहा कि ये पार्शियल कोमा में चली गई है, इसकी आंखें और इसके हाथ पैर रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं। इसीलिए मैं सिद्धार्थ के सभी फैंस और एडमायर्स को कहूँगा कि आराम से रहे, ज़्यादा मत सोचें। सिद्धार्थ चला गया है, उसे जाने दे और इस दिशा में ज़्यादा नहीं सोचे, अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करें इस टॉपिक से। वेल, bigg boss के बाद से ही सिडनाज का ये फ़ैन क्लब बना और कई लोग इन्हें चाहते हैं। आज भी मुंबई में भारी बारिश के बीच जब सिद्धार्थ का फ्यूनरल रखा गया और जिस तरीके की भीड़ वहां पर उभरी वो वाकई में देखने लायक थी। फिल्मी सितारों के यहाँ पर भी इतनी भीड़ नहीं होती है जितने लोग आज सिद्धार्थ के अंतिम संस्कार पर पहुंचे।